पहले पड़ी virat kohli की मार, फिर हुए ज़िम्बाब्वे का शिकार। दो लगातार हार से तिलमिला उठा पूरा पाकिस्तान। जब ज़िम्बाब्वे के आगे भी पाकिस्तान ने टेक दिए घुटने तो शर्मसार हुआ पाकिस्तान का कप्तान। वर्ल्ड कप जीतने की चाह में अब गधों को भी बाप बनाने पर आ गया है पाकिस्तान। जब से ज़िम्बाब्वे के खिलाफ पाकिस्तान को एक शर्मसार कर देने वाली हार मिली है, तब से लेकर अब तक पाकिस्तान में मातम का माहौल पसरा हुआ है। पूरे पाकिस्तान की आवाम इस हार से आहत हो चुकी है। क्रिकेट जगत में पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम की काफी आलोचना हो रही है और उनके अपने ही लोगों ने उनके कप्तानी पर सवाल खड़े कर दिए हैं। वर्ल्ड कप में ज़िम्बाब्वे से मिली हार ने पूरे विश्व क्रिकेट को ही चौंका दिया है। उधर पाकिस्तानी पूर्व दिग्गज तो इस हार को पचा भी नहीं पा रहे हैं। हद तो तब हो गई जब पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज और स्विंग सुल्तान Wasim Akram ने एक बड़ा बयान दे डाला। पाकिस्तान टीम के हार से नाराज अकरम ने एक टॉक शो के दौरान कहा कि पाकिस्तान टीम के परफॉर्मेंस को देखकर लगता है कि टीम वर्ल्ड कप जीतने के इरादे के साथ नहीं गई है। टीम में शोएब मलिक को ना रखना एक बड़ी गलती उभर कर सामने आई है। प्लानिंग की जिस तरह से बात हुई है, सबको बैठना पड़ेगा। हमने कई बार कहा कि टीम का मिडिल ऑर्डर कमजोर है। अब जो ये लड़का बैठा हुआ है शोएब मलिक, अगर मैं कप्तान होता मेरा आखिरी गोल क्या होता? टीम को जिताना या वर्ल्ड कप कैसे जीतना? अगर उसके लिए मुझे गधे को भी बाप बनाना पड़ता तो मैं बना लेता। और मजे की बात ये थी कि जब अकरम ये स्टेटमेंट दे रहे थे तब शोएब मलिक भी उस प्रोग्राम का हिस्सा थे और वहां मलिक के सामने ही अकरम ने कप्तान बाबर आजम को आड़े हाथों ले लिया और शोएब मलिक को टीम में न शामिल करने पर उनकी फटकार लगा दी। अकरम ने अपने बयान में कहा, अगर मैं बाबर हूं और मेरा टारगेट है मैं वर्ल्ड कप जीतना चाहता हूं, अगर मुझे टीम में शोएब मलिक चाहिए तो मैं चयनकर्ताओं से लड़ जाऊंगा कि मुझे मलिक चाहिए, नहीं तो मैं टीम की कप्तानी नहीं करूंगा। बहरहाल अब पाकिस्तान के लिए यहां से वापसी की राह मुश्किल हो चुकी है और उनके सेमीफाइनल में जाने की उम्मीद अब दूसरों के ऊपर निर्भर हो गई है। ऐसे में क्या होगा यहां से पाकिस्तान की टीम की रणनीति, इस पर भी सभी की नजरें रहेंगी। वैसे आप सभी Wasim Akram के इस बयान से कितना सहमत हैं? क्या शोएब मलिक को पाकिस्तान की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की टीम में होना चाहिए था या नहीं? हमें अपनी राय नीचे कमेंट में जरूर बताइए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें।